नमस्कार मेरे प्यारे विद्यार्थियों, मैं हूं अभिनव तुषांशु पांडे और आप सभी का स्वागत है Abhipsa की पूरी टीम की तरफ से। जैसे कि हम लोगों ने इस यूनिट की स्टार्टिंग में ही चर्चा कर ली थी, चलिए आइए बात करते हैं कि bhautiki के लिए जो है हम परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं। यहाँ पर छत्तीसगढ़ बोर्ड एग्जाम सीरीज चल रहा है और Abhipsa के प्लेटफॉर्म में Abhipsa के प्रयासों द्वारा आप तक ये सुविधा उपलब्ध कराई गई है। तो यदि आप हमें सपोर्ट करना चाहते हैं तो हमारा एप्लीकेशन प्ले स्टोर से जरूर डाउनलोड करें। यहाँ पर आपको हमारी सारी वीडियोस एग्जाम सीरीज मिशन 2023 के नाम से मिल जाएगी और इसके अलावा आपको यहाँ पर एडिशनल कंटेंट मिलते हैं जैसे माइंड मैप, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और शॉर्ट नोट्स और ये सारी चीज़ें। तो आप बिल्कुल मिस ना करें, ये एप्लीकेशन जरूर इंस्टॉल करें। और आगे बढ़ते हैं, हम बात कर रहे थे प्रत्यावर्ती धारा यानी कि एसी की, और हम लोगों ने जैसे पहले ब्लूप्रिंट का डिस्कशन किया था तो इस चैप्टर में हमको जो है एक प्रश्न पूछा जा रहा है 1 नंबर का, फिर एक प्रश्न पूछा जा रहा है 3 नंबर का, और सबसे ज़्यादा एक्साइटिंग बात यह है कि यहाँ पर एक प्रश्न पूछा जा रहा है 4 नंबर का। आज हम इसी की बात करेंगे। हम बात कर रहे हैं मूल्य आधारित प्रश्नों की। तो चलिए आइए बात करते हैं। हमारा पहला प्रश्न ही जो है हमको यहाँ पर लेके आता है। अब क्या देखिए, विजय अपने घर में लगे विद्युत आपूर्ति मेंस किट कैट को के फ्यूज तार को बदलने के लिए नंगे पैर चल रहा था। अब एकाएक वह चिल्लाते हुए फर्श पर गिर पड़ा और उसके पुत्र अमित ने चिल्लाहट सुनी और जूता पहनकर उस स्थान की ओर दौड़ लगाई। अब उसने लकड़ी का एक डंडा उठाया और उसकी सहायता से मुख्य आपूर्ति को बंद किया। निम्न प्रश्नों के उत्तर दीजिए। प्रश्न कब का है? 2020 में पूछा गया था, तीनों सेट में बिल्कुल ध्यान रखना है इस बात का। और ये 4 नंबर वाले प्रश्न है जिसमें से 2 अंक तो आपको गिफ्ट देता है कौन? छत्तीसगढ़ माध्यमिक शिक्षा मंडल। तो इस गिफ्ट को नहीं छोड़ना है, इस गिफ्ट को पकड़ के रखना है। तो आपको इसमें से 4 में 4 अंक मिलने चाहिए। और इसके लिए हमारे प्रश्नों को देखिए। भारत में मुख्य आपूर्ति की वोल्टता और आवृत्ति क्या है? तो आपको पता होना चाहिए कि वोल्टता यहाँ पर 220 है और आवृत्ति 50 हर्ट्ज है। इन दोनों चीज़ों को ध्यान में रखने के बाद में आजकल जो विद्युत उपकरण उपयोग में लाए जाते हैं उसमें से अधिकांश के लिए हम एसी वोल्टता प्रयुक्त करते हैं। क्यों? क्योंकि भैया जितने भी इक्विपमेंट्स हैं, जैसा हमको जो है पावर सप्लाई मिलता है उसके लिए जो है हमको उपयुक्त है कि हम एसी वोल्टता वाले उपकरण उपयोग करें। लेकिन कुछ ऐसे उपकरण भी हैं जो एसी नहीं डीसी वोल्टता में चलते हैं, जैसे कि आपके मोबाइल फोन, टेलीविजन, रेफ्रिजरेटर आदि। और इन सारी की सारी चीज़ों में क्या लगा के रखते हैं हम? Power eliminator. हम जो है जो प्लग यूज़ करते हैं जिससे हम अपनी बैटरी चार्ज कर रहे हैं, वह असल में वो ऐसी युक्ति है जो एसी को डीसी में कन्वर्ट कर सके।
विजय ने अपने क्रियाकलाप में प्रदर्शित दो गुण दिखाए और उनके बारे में बात कीजिए। पहला कि वो सजग था। कैसा था? सजग था, इसीलिए जो है उसने अपने पिताजी की आवाज़ सुनते ही तुरंत दौड़ लगा दी। दूसरा, वह अपने ज्ञान का सदुपयोग करना जानता था। किस प्रकार से? उसने पहले जूता पहना फिर दौड़ लगाई, उसने पहले डंडा उपयोग किया और उसके बाद में मुख्य आपूर्ति को बंद किया। तो इस प्रकार से वह सजग भी था और होशियार भी था। और आपको मिल जाते हैं 4 अंक। मिलते हैं, चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। और हमारा अगला प्रश्न क्या है? हर्षित के विद्यालय में शिक्षक विद्यार्थियों को शैक्षणिक भ्रमण के लिए शहर से 200 किलोमीटर की दूरी पर स्थित शक्ति संयंत्र लेकर गए। शिक्षक महोदय ने बताया कि प्रत्यावर्ती के धारा के रूप में विद्युत ऊर्जा का प्रेषण इतनी लंबी दूरियों तक शहरों में किया जाता है और प्रत्यावर्ती धारा को उच्च वोल्टता तक उठाया जाता है तथा अन्य शहरों में ग्राही स्थानों पर युक्तियों का प्रचालन करने के लिए वोल्टता को घटाया जाता है। इसके फलस्वरूप ऊर्जा की बहुत ही कम हानि होती है। और हर्षित ने शिक्षक महोदय की बात को ध्यानपूर्वक सुना और प्रत्यावर्ती धारा को कम या अधिक वोल्टता में परिवर्तित करने के विषय में प्रश्न पूछे। अब पहला प्रश्न ये है कि प्रत्यावर्ती वोल्टता को उच्च अथवा निम्न मान तक परिवर्तित करने के लिए किस युक्ति का प्रयोग किया जाता है? हम उपयोग करते हैं ट्रांसफार्मर का, और ये ट्रांसफार्मर जो है वो स्टेप अप ट्रांसफार्मर भी होता है और स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर भी होता है। दूसरा, इस युक्ति में शक्ति क्षय के कारणों का उल्लेख कीजिए। इस युक्ति में शक्ति क्षय के बहुत सारे कारण हैं, जिसमें से पहले वाले को बोलते हैं ताम्र क्षय। जो ताम्र क्षय मतलब जो है, जो हमारे पास में ये कुंडलियां यूज होती हैं, इसमें भी एक प्रतिरोध होता है और इस प्रतिरोध के कारण भी ऊर्जा का क्षय होता है, जिसे हम ताम्र क्षय कहते हैं। दूसरा होता है लौह क्षय। ये लौह क्षय कैसे होता है? तो लौह क्षय जो है, इसके बीच में हम एक नर्म लोहे का जो है क्रोड लगाते हैं ताकि विद्युत फ्लक्स में परिवर्तन जो है दूसरी कुंडली तक आसानी से पहुंच सके। उसमें जो है भंवर धाराएं उत्पन्न होती है और इन भंवर धाराओं के कारण जो हानि होती है उसे हम लौह क्षय कहते हैं। फिर हो गया कंपन का क्षय, और कंपन का इसमें जो है क्योंकि कैसी धारा प्रवाहित हो रही है, ऐसी धारा, यानी कि यहाँ पर जो है लगातार धारा के मान में परिवर्तन हो रहा है, इसके कारण पूरा का पूरा फ्रेम लगातार कंपन कर रहा होता है और इसके कारण होने वाले क्षय को कंपन क्षय कहते हैं। अब इस युक्ति हर्षित तथा शिक्षक महोदय की प्रत्येक द्वारा प्रदर्शित दो मूल्यों का उल्लेख कीजिए। शिक्षक महोदय ने हर्षित और पूरे ये की पूरी कक्षा को 200 किलोमीटर की दूरी तक लेके गए ताकि उन्हें ज्ञान जो है सही सलामत और बिल्कुल जो है प्रैक्टिकल हो सके। तो इन्होंने जो है शैक्षणिक मूल्यों की जो है का प्रदर्शन किया, उन्होंने बच्चों को दूर ले जाकर पढ़ाने का प्रयास किया। उसके बाद में दूसरी चीज़ क्या है, उन्होंने सारे के सारे प्रश्नों के उत्तर दिए, जिससे जो है उनके शिक्षक होने के कर्तव्य का पालन हुआ। तो इस प्रकार से शिक्षक महोदय के दो। और इसके बाद में हर्षित ने क्या क्या किया? हर्षित ने सबसे पहले जो है वहां जाने के लिए उत्सुकता दिखाई, तो हर्षित जो है सीखने के लिए ललायित व्यक्ति नजर आता है। दूसरी बात, हर्षित ने ध्यानपूर्वक सुना और उसके बाद में प्रश्न भी पूछे, यह उसकी विद्यार्थी प्रवृत्ति को दर्शाता है। और आपको मिल जाते हैं 2019 में पूछे गए इस प्रश्न के 4 में से 4 अंक। तो मुझे उम्मीद है कि आप इसी तरीके से कड़ी मेहनत करते रहेंगे और हम सब एक साथ सफल हो जाएंगे, Abhipsa की पूरी टीम सफल हो जाएगी। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। धीरज के विद्यालय के शिक्षक विद्यार्थियों को शैक्षिक भ्रमण के लिए पावर प्लांट लेकर गए। शिक्षक ने बताया कि प्रत्यावर्ती धारा के रूप में विद्युत ऊर्जा का प्रेषण लंबी दूरी तक शहरों में किया जाता है। हम लोगों ने अभी अभी पिछले प्रश्न में देखा, इसके लिए ट्रांसफार्मर का उपयोग किया जाता है। अब इन्होंने बता दिया कि भैया ट्रांसफार्मर उपयोग कर रहे हैं। धीरज ने शिक्षक की बातों को ध्यानपूर्वक सुना और ट्रांसफार्मर के विषय में इन्होंने प्रश्न पूछे। फिर से जो है धीरज और शिक्षक के बारे में जो है हम जो बातें कर चुके हैं पिछले प्रश्न में वो दोहराई जा सकती हैं। 2022 का यह प्रश्न है और अब सिर्फ दो प्रश्नों के लिए आपको मेहनत करनी है। पहला प्रश्न है, ट्रांसफार्मर किस सिद्धांत पर कार्य करता है? ट्रांसफार्मर प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है। हम लोगों ने दो प्रकार के प्रेरण पढ़े हैं, एक तो स्वप्रेरण और एक अन्योन्य प्रेरण। अन्योन्य प्रेरण में क्या होता है, जब पहली कुंडली में विद्युत धारा के परिवर्तन के कारण चुंबकीय फ्लक्स में के मान में परिवर्तन होता है तो उससे प्रतिबद्ध दूसरी कुंडली में भी चुंबकीय फ्लक्स के मान में परिवर्तन होता है और इस परिवर्तन का विरोध करने के लिए विपरीत दिशा में जो धारा बहती है उसे जो है उसे जो है हम क्या कहते हैं, अन्योन्य प्रेरण कहते हैं। यह प्रेरण जो है ट्रांसफार्मर बनाने के लिए बहुत महत्वपूर्ण सिद्धांत है। अगली बात है, उच्चावची तथा अपचयी ट्रांसफार्मर में दो अंतर लिखिए। तो पहला ये है कि फेरों की संख्या, भाई हमको क्या पता है कि VS बटा VP बराबर NS बटा NP। मतलब ये है कि जो हमारा जो है उच्चयची जो है ट्रांसफार्मर होगा या फिर स्टेप अप ट्रांसफार्मर होगा, ऐसी स्थिति में क्या होगा कि जो बाद में वोल्टेज मिलेगा वो ज़्यादा होगा और पहले जो वोल्टेज हम लोगों ने दिया है वह कम होगा। और ऐसी स्थिति में जो बाद में जो मतलब जो द्वितीयक कुंडली है उसमें फेरों की संख्या अधिक होगी और जो प्रारंभिक प्राथमिक कुंडली है उसमें फेरों की संख्या कम होगी। इसके विपरीत यदि जो है हम बात करें कि अपचायी ट्रांसफार्मर, यहाँ पर इसका जस्ट उल्टा हो जाता है कि भाई हम लोगों ने ज़्यादा वोल्टेज का जो है मतलब ज़्यादा वोल्टेज का जो है करंट दे दिया और हमको जो है उसके रिजल्ट में जो है क्या मिलता है, कम वोल्टेज का जो है करंट मिलता है। और यहाँ पर कुंडलियों की संख्या भी उसी हिसाब से बदल जाती है। फिर जो है धारा का मान किसमें अधिक होता है, जहाँ जो है वोल्टेज को बढ़ाया जा रहा है वहाँ धारा का मान कम हो जाएगा, और जहाँ वोल्टेज को कम किया जा रहा है वहाँ पर धारा का मान बढ़ जाएगा। और हम लोगों को 2022 के इस प्रश्न में भी 4 में से 4 अंक मिल जाते हैं। तो हम लोगों ने इस प्रकार के प्रश्नों की भी प्रैक्टिस कर ली है, इस प्रकार के प्रश्नों को भी सीख लिया है। और Abhipsa की टीम की तरफ से मैं आप सभी को शुभकामनाएं देता हूं और ये उम्मीद करता हूं कि आपको 4 में 4 अंक मिलेंगे हर एक उस विद्यार्थी को जिन्होंने मेरे साथ में इन विषयों पर चर्चा की है। हम अगले वीडियो में भी मिलेंगे और इसके आगे भी जो है बहुत सारे प्रश्न हैं जिन पर हम चर्चा करने वाले हैं। तो जुड़े रहिए हमारे साथ में, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और तब तक के लिए धन्यवाद।